वेलकम स्टूडेंट्स क्लास 12 के पोएम नमबर टू एन एलिमेंटरी स्कूल क्लास रूम इन असलम में आपका स्वागत है आज हमने आपके स्टेंजा 6 का वीडियो प्रिपेर किया इसमें आपके रेप्रेंस कॉंटेक्स और एक्स्प्लेनेशन के साथ क्वेसं आंसर भी प्रिपेर किये हैं साथ ही हमने इसमें आपके इस्टेंजा फूर की एक्स्प्लेनेशन भी एड की है ताकि आपको कम से कम नए वर्ड्स याद करने पड़ें आई स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हमने सबसे पहले आपको बता दू ओन देर से लेकर इसका रेप्रेंस मैंने नहीं लिखा है क्योंकि आपको पता है रेप्रेंस हम वही सेम लिख रहे हैं यह आप कोंटेक्स के पहले लिखें चूंकि वह चीज सब में सेम इसलिए मैंने बार बार उसे नहीं लिखा है कवी कहता है कि गंदी बस्ती के बच्चे विक्टिम्स हैं विक्टिम्स का मुलब शिकार हैं किसके मेंन न्यूट्रेशन नहीं कूपोशन के कुपोशन एक बीमारी है जो कि कमजोर बचों में कम खान पान जिनका होता है खान पान अच्छा नहीं होता है उनको होती है वे सरीर से बहुत पतले हैं और बहुत कमजोर है अब यहां पर कॉंटेक्स्ट में हमारा क्योशन नमबर वन कम्प्लीट हो रहा है हव्ड़ू दा सलंब चिड़न लुड गंदी बुस्ति के बच्चे कैसर नजराते हैं तो इस क्वेशन का आंसर हम क्वेशन लिक रहें तो क्वेशन विया दो रहा हैह शाहति परल है這樣的 क्वेशन नम्बर अब हम आगे बढ़ते हैं explanation में जहांसे मारे question number 3 के answer complete हो रहे हैं लेकिन police की इन्दी translation समझना जरूरी है according to the poet the slum children live a deprived life कवी के अनुसार गंदी बस्ती के बच्चे deprived यानि वन्चितता का जीवन जीते हैं they live and wander among the heaps of west वे wander यानि बटकते हैं लिव यानि रते हैं वेस्ट यानि कच्रे के heaps यानि धेरों में यानि वे कच्रे के धेरों में ही रते हैं और वहीं विच्रण करते हैं the slum children live in crammed halls that are covered by fog वे गंदी बस्ती के बच्चे रते हैं crammed यानि तंग शंक्रे halls यानि जोपडे मकान they are covered by fog जिने की कोहरे ने धुंद ने अंदकार ने cover किया हुआ है डखा हुआ है they are deprived of good education यहां पर question number four cancer complete हो गया इसी व्यक्या में यह आंसर चालो गया है वे डिप्राइवड हैं अच्छी सिक्षा से healthy for food उनका जो भोजन है वो भी healthy नहीं है and therefore और इसलिए suffer from many diseases वे कई सारी disease बीमारियों से सपर करते हैं पीडित रहते हैं ग्रशित रहते हैं sensation मेनलनिटर audi trant the Viennaelly kोपोशन मैस दें इस्टंटेर कुफोशन की वजय से वे इस्टंटेर हो गए हैं इस्टंटेर का मलो होता है अंडेवलप्ड अविख्षित हो गए हैं टियर बॉंच ट्रू थू देर या नजर आ रही है और यह सो टांसे टाइप है और व्याक्या में यहां से लेकर यहां तक इसका आंसर भी साथ ही कंप्लीट हो रहा है दे आर सो पूर डेट दे हैं तो वियर रिपेर डिस्पेक्टेकल्स विद ब्रोकन ग्लासेज वे इतने गरीब हैं कि उन्हें वियर पहनन पड़ रहे हैं रिपेर यानि मरमत के हुए इस्पेक्टेकल्स यानि चस्में विद ब्रोकन ग्लासेज जिनके काच मी ब्रोकन टूटे हुए हैं दा पूइट वांस दा मैप्स तो भी ब्लोटेड विद स्लम्स विकोज फोर दीज स्लम चिर्दन दिस मैप देट शोज अल यहां पर क्योशन नमबर टू का आंसर हमारे कंप्लीट हो रहा है आप क्योशन नमबर टू समलीजे वाय ड़स दा पूइट वांट दा मैप्स तो भी ब्लोटेड विद स्लम्स कभी क्यों चाहता है कि यह जो मान चित्र है इन्हें स्लम्स यानि गंधी बस्तियों से संदर वस्तु यह दिखाते हैं उन पर गंधी बस्तियां दर्साना चाहिए ऐसा क्यों कभी चाहता है और इसका आंसर हमारे क्योशन नमबर टू का यहां से कंप्लीट हो रहा है कभी चाहता है कि इन मान चित्रों पर गंधी बस्तिया दर्साइब जाए क्योंकि होड़ दी इन गंधी बस्ति के बच्चों के लिए इन गंधी बस्ति के बच्चों के लिए इस मेप डेट शोज ओल दे गुड़ तिंग्स ओप लाइफ यह मान चित्र जो जीवन की सारी सुन्दर वस्तुयां में दिखाता है यहां फोर पे मैंने निशान लगाया है क्योंकि इस टें देखते हैं देखते हैं देर वर्ड इस डार्क एंड अंसर्टेन उनका तो जो संसार है वह अंदकार में है और निश्चित है अनिश्चिता से बढ़ा हुआ है अब यहां पर क्योंसर नंबर 3 लोंग आंसर टाइप में और इस ही कात्वा में एक और क्योंसर है what kind of word the slum children live in किस प्रकार के संसार में गंदी बस्ती के बच्चे रते हैं और the slum children live a life of deprivation explain गंदी बस्ती के बच्चे वंचितता का जीवन जीते हैं इस पष्टि कीजिए दोनों आपको कम से कम 80 words में लिक कराने हैं और इनका आंसरा आपको tension की जड़त नहीं है और ये आपके answer complete हो गया इस प्रकार reference, context, explanation और इसके सारे question, answer समने complete किये अगले part में आपसे फिर मुलाकात होगी इस वीडियो को अपने friends को भी share करें लाइक जरूर करें और अपने channel को भी subscribe करें friends Thank you